H B A one C, haemoglobin A one C क्या होता है, H B A one C, haemoglobin A one C को कम कैसे करना है, ये इस वीडियो में समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। आपकी बॉडी में ब्लड होता है, उस ब्लड के अंदर रेड ब्लड सेल्स आरबीसी होती हैं। तो आरबीसी के पास में एक प्रोटीन होता है जिसको बोलते हैं हीमोग्लोबिन। तो HbA1c में हीमोग्लोबिन तो निकल गया। ये हीमोग्लोबिन कहाँ होता है? रेड ब्लड सेल्स के पास, आरबीसी के पास में। ये हीमोग्लोबिन का काम क्या होता है कि आपकी पूरी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करना होता है, क्योंकि हम तभी जिंदा हैं जब ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट होता रहेगा, तो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है। अब जो आप खाना खाते हो वो खाना भी ग्लूकोज, उसके अंदर ग्लूकोज है, तो वो ग्लूकोज जब ब्लड में जाएगा तो वो ग्लूकोज भी ब्लड के अंदर घूमेगा, ब्लड के अंदर फ्लो होगा, ब्लड के थ्रू ट्रांसपोर्ट होगा। तो ब्लड में क्या है? हीमोग्लोबिन। ब्लड में क्या है? ग्लूकोज। ये आपस में चिपक जाते हैं, एक क्वांटिटी ऑफ ग्लूकोज हीमोग्लोबिन के साथ चिपक जाती है और एक बॉन्ड बन जाता है जिसको बोलते हैं हीमोग्लोबिन A1C। अब ये जो हीमोग्लोबिन की जो लाइफ होती है, रेड ब्लड सेल्स की लाइफ होती है, वो 90 डेज के अप्रॉक्सीमेटली होती है। तो इस बॉन्ड का जो हीमोग्लोबिन और ग्लूकोज आपस में चिपके हैं, इसका बेनिफिट ये मिलता है कि 90 डेज का एक एवरेज ब्लड शुगर निकाला जा सकता है कि एक इंसान की बॉडी में 90 डेज में कितना ब्लड शुगर रहा होगा। ये क्यों ज़रूरी होता है, इसको समझते हैं। तो हीमोग्लोबिन A1C, HbA1c को परसेंटेज में काउंट करते हैं और इसका एक डेटा अमेरिकन diabetes एसोसिएशन ने दिया हुआ है, जिसके अकॉर्डिंग अगर आपका HbA1c without medicine 5.7% के नीचे है तो आप नॉन डायबिटिक हो, आपको diabetes नहीं है, आप अच्छा कर रहे हो। अगर आपका HbA1c, haemoglobin A1c 5.7 से 6.4 के बीच में रहता है तो आप प्री diabetes कैटेगरी में हो, फ्यूचर में आपको diabetes हो सकती है। अगर आपका हीमोग्लोबिन A1c, HbA1c five, six point five से सिक्स पॉइंट फाइव से ज़्यादा होता है तो आप डायबिटिक हो।
ये ज़्यादा होता है, डायबिटिक हो, इसके नुकसान क्या है, इसको समझते हैं। तो जब HbA1c ज़्यादा होता है तो उसका पहला नुकसान बॉडी में ये होता है कि ज़्यादा ब्लड शुगर होने की वजह से बॉडी की जो नर्व है वो डैमेज होने लगती है, नसें डैमेज होने लगती हैं। तो नर्व डैमेज होने की वजह से आपके हाथों में दर्द, पैरों में दर्द, हाथों पैरों में झंझनाहट, हाथों पैरों में जलन, ताकत ना आना शरीर के अंदर, ये सब कंप्लेन आनी स्टार्ट हो जाती है। और समटाइम फिंगर में मूवमेंट में इश्यूज़ होने लगते हैं। समटाइम आपको लगता है कि कुछ फिंगर फास्ट काम कर रही है, कुछ स्लो काम कर रही है। समटाइम लगता है कि कभी बॉडी स्लो काम करती है, कभी फास्ट काम कर सकती है, करती है बिकॉज ऑफ नर्व डैमेज। तो ये बहुत बड़ा इशू होता है, बहुत डायबिटिक पेशेंट में होता है कि उनकी हाई ब्लड शुगर की वजह से नर्व डैमेज होने लगती है। हाई ब्लड शुगर यानी कि हाई HbA1c से दूसरा प्रॉब्लम होता है हार्ट की प्रॉब्लम। हार्ट में दो प्रॉब्लम जनरली देखने को मिलती हैं। पहला, ब्लड शुगर ज़्यादा होने की वजह से आपका जो हार्ट है उसकी जो मसल्स, हार्ट की मसल्स हैं टाइट होने लगती हैं और हार्ट को काम करने में दिक्कत होती है। हार्ट में ब्लॉकेज होने लगते हैं, कोरोनरी आर्टरीज ब्लॉकेज हो सकते हैं हाई ब्लड शुगर की वजह से। किडनी में प्रॉब्लम आती है। अगर HbA1c ज़्यादा होता है तो किडनी के फिल्ट्रेशन में प्रेशर पड़ता है, जिससे किडनी का फिल्ट्रेशन मतलब किडनी की छन्नी खराब होने लगती है और किडनी डैमेज होने लगती है। ये हाई ब्लड शुगर की वजह से रेटिना, आंखों में प्रॉब्लम होती है, रेटिना डैमेज होने लगती है, रेटिना में प्रेशर आने लगता है, रेटिना में इन्फ्लामेशन होने लगता है, जिसकी वजह से कभी-कभी फ्यूचर में इंसान अंधा भी हो जाता है, उसको दिखना बंद हो जाता है, या ज़्यादा रोशनी वाली चीज़ों में नहीं देख पाता है, या आंखें अगर वो कुछ घंटों के लिए काम में यूज़ करता है या पढ़ाई में यूज़ करता है तो उसके बाद उसको परेशानी होती है, प्रेशर होता है, पेन होता है। तो ये कॉमन प्रॉब्लम्स हैं जो बहुत डायबिटीज़ पेशेंट में देखने को मिलती हैं। और डायबिटीज़ पेशेंट जितना ब्लड शुगर ज़्यादा उतना ही आपके लिए ख़तरनाक होता है। तो HbA1c को कम करके रखना ज़रूरी है। तो अभी तक आपको समझ में आ गया HbA1c क्या होता है, कितना HbA1c maintain होना चाहिए और HbA1c ज़्यादा होने के नुकसान क्या है, ये आपको समझ में आ गया है। अब समझते हैं कि HbA1c को कम कैसे करना है। HbA1c को कम करने के लिए सबसे पहले फर्स्ट आपको एक्सरसाइजेस पे ध्यान देना होगा। तो आपको अपने एक एक्सरसाइजेस रूटीन बनाना है जिसमें वन आवर मॉर्निंग में आप एक्सरसाइजेस करो और थर्टी मिनट्स इवनिंग में एक्सरसाइजेस करो। अगर आप वन आवर मॉर्निंग में एक्सरसाइजेस करते हो और थर्टी मिनट्स इवनिंग में एक्सरसाइजेस करते हो, इससे चौबीस घंटे का ब्लड शुगर अच्छा रहेगा और जिसका रिजल्ट आपके HbA1c में अच्छा आएगा, HbA1c लो होगा।
आपको अपनी डाइट पे ध्यान देना है कि कितना खाना खाना है, कब खाना है और क्या खाना है, ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा जो आपके ब्लड शुगर को कम करे। आपको अपने Stress Management पे ध्यान देना होगा कि टेंशन को अपने माइंड में और बॉडी में ज़्यादा टाइम रहने मत दो, क्योंकि उससे हार्मोनल इम्बैलेंसेस होगा और हार्मोनल इम्बैलेंस से ज़्यादा स्ट्रेस की वजह से बॉडी काम नहीं कर पाएगी और ब्लड शुगर ज़्यादा हो जाएगा, HbA1c ज़्यादा हो जाएगा। आप फास्टिंग पे ध्यान दो। फास्टिंग का मतलब क्या है, रात को डिनर छः बजे तक खाने की कोशिश करो अगर कर सकते हो तो, और डिनर अगर आप छः बजे खा लेते हो तो नेक्स्ट मॉर्निंग में अगर आठ बजे से अपना ब्रेकफास्ट खाना स्टार्ट करते हो तो फोर्टीन आवर्स आपकी बॉडी में एक फास्टिंग होती है, जिसकी वजह से आपका HbA1c कम होता है। रेगुलरिटी रखना ज़रूरी है। ये जो Exercises हैं, जो डाइट है, इसकी रेगुलरिटी रखोगे तो HbA1c कम होगा। मान लीजिए आपने वीक में थ्री डेज फोर डेज तो अच्छे से डाइट की Exercises किया, बाकी दिन नहीं किया तो रिजल्ट अच्छे नहीं आएंगे। रेगुलर रहना पड़ेगा, सेवन में से सेवन डेज रहना पड़ेगा रेगुलर। सेवन में से सेवन नहीं तो एटलीस्ट सिक्स डेज तो रहना पड़ेगा HbA1c को डाउन रखने के लिए। सो ये सब पैरामीटर पे अगर आप रेगुलर रहते हो तो डेफिनेटली HbA1c कम होगी। कम HbA1c आपको हेल्दी भी रखेगी, हैप्पी भी रखेगी। So this is Mukesh Kumar, a health counsellor, diet and wellness expert in Nutrition Way. और अगर आप हमारा diabetes reversal program, NutritionWay का diabetes reversal program ज्वाइन करना चाहते हो तो you can contact us double nine five one seven nine five one one one. आप इंडिया या इंडिया के बाहर कहीं से भी हमारा प्रोग्राम वन ईयर का diabetes reversal program ज्वाइन कर सकते हो। मैं और मेरी टीम आपके लिए डेडिकेटेड है, आपके diabetes को रिवर्स करने के लिए डेडिकेटेड है। So thank you so much, please take care, be healthy, be happy. Thank you.